इजराइल और ईरान युद्ध के कगार पे है और ये युद्ध जो है बहुत ही भयानक होने जा रहा है। थर्ड वर्ल्ड वॉर तक हो सकता है, एक्सपर्ट्स का कहना है। किस प्रकार से ये जो करंट सिचुएशन है Middle East में, वो बिब्लिकल प्रोफेसीज को, एंड टाइम्स को लेकर प्रिसाइसली फुलफिल कर रहा है और कैसे बता रहा है कि यीशु मसीह का आने का समय जो है बहुत ही करीब हो चुका है। इस वीडियो में हम अभी ये जो, जो करंट सिचुएशन है इसको समझने के लिए आपको थोड़ा सा इतिहास समझना पड़ेगा। इतिहास में जाने से पहले मैं आपको थोड़ा सा बता दूं ये कॉन्फ्लिक्ट शुरुआत कहाँ से हुआ। हालांकि इतिहास में है, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि लास्ट ईयर 2023 7 अक्टूबर को साउथ इजराइल में हमास के आतंकवादी और जो फेस्टिवल चल रहा था उसमें बच्चे, बूढ़े, औरत, जवान सब जितने भी थे सभी को अंधाधुंधा निर्मम तरीके से गोली चलाते हैं, मार देते हैं। जैसे मिला वैसे मार दिया। एक हजार एक सौ उनचालीस लोगों को निर्मम तरीके से मार दिया गया, मासूम इजरायलियों को। गैंग रेप्स, न जाने कितने गंदे कांड इन आतंकवादियों ने किया। इतना नफरत है इनके अंदर में। और 250 को बंदी बनाकर गाजा स्ट्रिप ले गए। और तब से लेकर इजराइल एक एक को चुन चुन के मार रहे हैं। हमास बोले, हिजबुल्लाह बोले, जितने भी आतंकवादी संगठन है सभी के हेड्स को ख़त्म कर रहे हैं, एलिमिनेट कर रहे हैं, एग्जीक्यूट कर रहे हैं और अभी तक मारे जा रहे हैं। ऑलमोस्ट सब हेड को मार चुके हैं। अब यहाँ में होता क्या है कि ईरान जो है इस महीने के मैं यानी कि फर्स्ट अक्टूबर 2024 को 200 के करीब मिसाइलें इजराइल पर दाग देता है। क्यों? ईरान कहता है इजराइल छोटा शैतान है और अमेरिका बड़ा शैतान। ईरान सोचता है कि ये जो जमीन है इजराइल, ये यहूदियों का नहीं है, तो ये यहूदियों का नहीं है और ये आइडियोलॉजिकल डिफरेंस, रिलीजियस डिफरेंस के कारण घृणा करते हैं यहूदियों से, इसलिए बार बार अटैक करते हैं। लेकिन ऐसा नहीं था पहले। जब हम इतिहास में जाते हैं 582 बीसी में, यानी कि इस्लाम पैदा नहीं होने से पहले, मोहम्मद पैदा नहीं होने से पहले 1200 साल के करीब पहले, इजराइलाइट्स लोग अपने डिसोबीडियंस, अपने रिबिलियन के कारण प्रभु ने उन्हें एज ए डिसिप्लिन एग्जाइल जाने दिया। यानी कि किंग नेबुकदनेजर आया, जीत लिया जुदा इजराइल को और बंदी बनाकर ले गए, टेम्पल को भी नष्ट कर दिया। किंग नेबुकदनेजर बेबीलोनियन से आया, यानी कि मॉडर्न डे इराक, और पूरी तरीके से नष्ट कर कर बहुत सारे लोगों को बंदी बनाकर ले गए। 70 साल बाद में किंग ऑफ पर्शिया यानी कि मॉडर्न डे ईरान, पर्शिया का किंग साइरस जो है जीत लेता है। किसको? बेबीलोनियन को। और किंग साइरस जो है इजराइलाइट्स लोगों को वापस जाने देता है। यस, आज का मॉडर्न डे ईरान का साइरस का जो अलाउ करना यहूदियों को वापस अपने देश जाने देना, ये जो है आइजिया 44, 45 में भविष्यद्वक्ता आइजिया ने ऑलरेडी कह दिया था बाय नेम कि वो ऐसा करेगा। देखिए कितना प्रिसाइसली फुलफिल्ड होता है वचन। फिर से दूसरा एग्जाइल होता है 70 एडी को, रोमन्स को रिवोल्ट करने के कारण, क्योंकि बहुत सारे एम्पायर आए। आप जब एंशिएंट हिस्ट्री देखते हैं तो बहुत सारे एम्पायर आए, अलेक्जेंडर द ग्रेट, और उसके बाद में रोमन्स, उससे पहले असरियंस, बेबीलोनियन, मिड पर्शियंस, ये सारे बिब्लिकल प्रोफेसी ऑलरेडी हो रखे थे कि ऐसा किंगडम्स आएगा। रोमन्स का जो रूल था इसको रजिस्ट करते हैं, रिवोल्ट होता है इजराइल में, तभी फिर से रोमन्स बहुत ही अत्याचार करते हैं, उसमें बहुत सारे स्कैटर हो जाते हैं जूइश लोग, अलग-अलग जगह अलग-अलग देश में चले जाते हैं, स्कैटर्ड हो गया। अब ये जो है देश जो है इसमें यहूदी नहीं था बोल के नहीं है, लेकिन बहुत कम हो गए क्योंकि बहुत सारे यहूदी लोग स्कैटर्ड हो गए। फास्ट फॉरवर्ड 1948 में ये जो देश है इजराइल का जन्म होता है। जी हाँ, 2000 साल तक एग्जाइल में रहने के बाद में यहूदी लोग पूरे दुनिया से आते हैं और इजराइल देश बनता है। और ये इजराइल देश बनने में ब्रिटिश, यूनाइटेड किंगडम, यूएनओ ये सारे मिलकर बना देते हैं। क्यों? क्योंकि पहले से ही इजराइल लोगों का आइडेंटिटी क्राइसिस था। ये सारे एग्जाइल में थे, यूरोप में विभिन्न अलग-अलग जगहों में थे। और होलोकॉस्ट यानी कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद में होलोकॉस्ट जो सर्वाइवर्स थे, यानी कि हिटलर नाजी ने 6 मिलियन जूस को तो मार दिया था, अगर आप इतिहास को पढ़ें। इसके बाद में यूएनओ और यहाँ पर फिलिस्तीन में इजराइल देश बना दिया पार्टीशन करके। तो उसके बाद से ही Middle East में कॉन्फ्लिक्ट होता रहता है कि ये लोग बाहर से आए हैं ये लैंड के लिए। ऐसा नहीं कि वहाँ में यहूदी नहीं थे, यहूदी ऑलरेडी थे वहाँ पर, यानी कि स्टेट नहीं बनने से पहले भी यहूदी ऑलरेडी थे। 2000 साल तक एग्जाइल में रहने के बाद में एक देश बनना, ये बिब्लिकल प्रोफेसी को फुलफिल करता है एक्यूरेटली। जी हाँ, आप पढ़िए Ezekiel 36:24 में परमेश्वर ने साफ कहा कि अलग-अलग देश से उनके लोगों को लेके आएँगे और दोबारा देश बनेगा। परमेश्वर का वचन एक्यूरेटली फुलफिल्ड हो रहा है। और जब से ये देश बना, बाकी जितने भी अरब के देश थे उन्होंने बहुत बार हमला किया, लेकिन हर बार इजराइल विजय हुआ।
और ये ईरान जो है, मॉडर्न डे ईरान जो पर्शिया पहले था, और इसका इतिहास को भी आप जानना है और इस देश को भी आपको समझना है ताकि आप एंड टाइम्स को समझ सके। सेवेंथ एडी तक ये देश जो है एक नॉन इस्लामिक देश था। ईरान को हमें समझना जरूरी है, उसका इतिहास को समझना जरूरी है, क्योंकि बिब्लिकल प्रोफेसीज जिस प्रकार से बता रखा है, ये ईरान जो है एक मुख्य देश है जो इजराइल को अटैक करेगा लास्ट टाइम में, यानी कि प्रभु यीशु मसीह का आने का समय में, यानी कि एंड टाइम्स में ये बाकी देशों के साथ में मिलकर मुख्य लीडर यही होगा। इसलिए इसका इतिहास को भी आपको समझना जरूरी है। ये देश जो है ये सेवेंथ एडी तक, क्योंकि 610 एडी में इस्लाम का जन्म होता है, सेवेंथ सेंचुरी में एडी, सेवेंथ एडी में इस्लाम जो है ईरान को यानी कि पर्शिया को कंकर कर लेता है। उसके बाद में धीरे धीरे करके जो उसका अपना जो धर्म था, जोरास्ट्रियनिज्म ख़त्म होते जाता है और इस्लाम को एडप्ट कर लेते हैं सारे वहाँ के लोग। और ये देश एक मोनार्की सिस्टम से चला आ रहा था अंटिल 1979 में इस्लामिक रिवोल्यूशन होता है, जिसका मुख्य लीडर आयतुल्लाह खुमैनी, वो एक इस्लाम के धर्मगुरु, वो लीड करके मोनार्की को ख़त्म कर देते हैं और इस्लामिक स्टेट बना देते हैं और शरिया रूल और पूरी तरीके से यहाँ में स्ट्रिक्ट कानून, जो इस्लामिक कानून का शुरू हो जाता है। और जैसे ये आयतुल्लाह, ये जो लीडर आज शायद वो 84 कुछ का हो गया है, ये सबसे पहले ख़त्म करना चाहता है किसको? इजराइल को। इजराइल को क्यों? क्योंकि वो इजराइल को इजराइल को वो देश नहीं मानता। हालांकि उससे पहले जो ईरान के जो मोनार्क थे उन लोगों ने तो इजराइल को देश माना, रिकॉग्नाइज किया, लेकिन ये आयतुल्लाह नहीं मानता है। ये इजराइल को दुश्मन देखता है। ये जो इन्फ्लुएंसेस है, वेस्टर्न इन्फ्लुएंसेस है, उसको ख़त्म करना चाहता है, क्योंकि इजराइल को शैतान कहता है, लिटिल शैतान, और अमेरिका को ग्रेट शैतान। ये दोनों को ही ये पसंद नहीं करता। ये प्योर रेडिकल इस्लामिस्ट ग्रुप और पॉलिटिकल ग्रुप यहाँ पर राज करना शुरू होता है। तभी से जाके कन्फ्लिक्ट इजराइल के साथ में शुरू होता है। और ये जो आतंकी हमले होते हैं बीच बीच में, ये सारा फंडिंग कराने वाले ये इस्लामिक रेवोल्यूशन पार्टी लोग की है और इसका मुख्य लीडर आयतुल्लाह खुमैनी। अब यहाँ में हुआ क्या, अब आपको समझना है। यहाँ पर ये जो हमला कर रहा है, ये जो नफरत है, वो जो देखता है कि ये लोग बाहर से हैं, ये पैलेस्टीनियन जगह को ले लिया, यानी कि तो अब ये अपने आप को लीडर भी बनाना चाहता है ईरान, और अपना जो धर्म को का जो प्रभाव को भी आगे ले जाना चाहता है। तो इसीलिए एक बहुत बड़ा हिंड्रेंसेस देखता है इजराइल को, इसीलिए कोई भी हालत में ख़त्म करना चाहता है।
इसीलिए पूरा प्रॉक्सी वॉर्स कराते रहता है। मतलब कि आतंकवादी अलग अलग, चाहे आप हिजबुल्लाह बोलिए, हमास बोलिए, ऐसे बहुत सारे आतंकवादी संगठन है फिलिस्तीन में, अलग अलग Middle East के देशों में इसने बना रखा है और हथियार, फंडिंग सारा कराते रहते हैं। तो ये क्यों ऐसा कर रहा है? वचन साफ बताता है कि थर्टी एट थर्टी नाइन को जब आप पढ़ोगे तो यहाँ पर battle of Gog and Magog के बारे में कहा गया है। इसमें मुख्य लीड रोल प्ले करने वाले हैं, एंड टाइम्स के बारे में कह रहे हैं, लीड रोल प्ले करने वाले हैं बाय नेम यहाँ पर कहा गया है पर्शिया यानी कि ईरान। लास्ट डेज में ऐसा होगा, यानी कि अंत के समय में ऐसा होगा। और वचन भी कहता है वर्ड्स होंगे, देश देश से लड़ा जाएगा। जब प्रभु यीशु मसीह का समय आएगा वापस आने का, देश देश लड़ेगा। तो ऐसा ही हो रहा है। अब टेंशन जो है बहुत ही भयानक होते जा रहा है Middle East में, और इसमें ये आप कुछ दिनों में सुनेंगे इजराइल ने काउंटर अटैक कर दिया, क्योंकि Israel is a powerful country. छोटा दिखता है लेकिन आप इसके कारनामे, इसका दिमाग और जितने ये पावरफुल शक्तिशाली है, आप उनका जो कारनामा आप पढ़िए, उनका इन्वेंशन पढ़िए। यहूदी लोग पूरी दुनिया में फैले हुए हैं, कितना ज्ञान है, कितना टेक्नोलॉजी में एडवांस है, आप रिसर्च कीजिए, कितने एडवांस वेपन्स है इन लोगों के। ये काउंटर अटैक करेगा और ईरान फिर से जवाबी कार्रवाई करेगा, और ये एस्केलेशन होने का चांसेस बहुत ही ज़्यादा है, क्योंकि बेंजामिन नेतन्याहू ने ऑलरेडी कह दिया कि जवाब देंगे, जो दो सौ के करीब जो मिसाइलें दागे थे पिछले हफ्ते, उसका जवाब देंगे। तो ये सब जो है कल्मिनेट हो रहा है एंड टाइम्स को, यानी कि ये बता रहा है कि नज़दीक आ रहा है प्रभु का आने का। ऐसे में हमें, हम मसीहों को प्रार्थना करना है, हमें डरना नहीं, और जितना हो सके हमें प्रभु का प्रचार करते जाना है। We have to share the good news. हम निराश नहीं हो सकते, हमें प्रभु ने आशा दिया है, हम प्रभु के लोग हैं। आप ये याद रखिए, परमेश्वर जो है कंट्रोल में है, ही सॉवरेन। वो हिस्ट्री को आप पढ़ के देखिए, गॉड वाज इन कंट्रोल, और अभी जो भी हो रहा है God is in control, and आने वाला समय भी उसमें भी परमेश्वर निरंतर रखे रखेगा। उसका जो ये प्लान है वो योजनाएँ पूरा करेगा, अपना योजनाएँ, इवन ईवल लोगों को भी इस्तेमाल करेगा अपना प्लान को फुलफिल करने के लिए। आप पढ़िए, God in his redemptive history he was in control, he leads. So time is uncertain, लेकिन हमें पूरा भरोसा है परमेश्वर पे। प्रभु यीशु मसीह का आने का समय बहुत ही नज़दीक हो चुका है। हमें सोना नहीं, हमें जाग जाना है, हमें प्रार्थना करना है, हमें लोगों को सुसमाचार बताना है। जितना इजराइल को प्रार्थना में याद करिए और परमेश्वर का जो सोवरेनिटी है वो रिवील हो, परमेश्वर कंट्रोल करे, परमेश्वर सभी चीज़ों को अपने हिसाब से ले जाके उनके महिमा, उनका ये योजना है वो अनफोल्ड हो। धन्यवाद करता हूँ इस वीडियो को आखिर तक देखने के लिए। आशा करता हूँ आपको समझ में आया। फिर भी कुछ डाउट है प्लीज़ आप कमेंट कीजिए, मैं उसका जवाब आपको लिखित रूप में दूँ। God bless you.